कि हालो स्टूडेंट गुद मॉनिंग हवार यू फाइन ना चलिए देखते हैं आज हम क्या करते हैं आज मैथट करते हैं नया क्वाटर्टी को सॉल्व करने का एक नया तरीका जो चीज बताना जा रहा हूं कि हर मैथड आपको ड्रिल होना चाहिए कभी भी जरूरत पढ़ सकती है फ्यूचर में ठीक है तो आप higher level पे अगर mathematics ले जाएंगे तो alternative आपको methods आने चाहिए ठीक है ये कोई जरूरत नहीं है कि क्या syllabus में क्या नहीं है बट हाँ quadratic equation अगर हमारा syllabus है तो quadratic equation की आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए ठीक है 10th level पे जितना जरूरी है ठीक है तो हम बात करते हैं इस method की completing the square method ठीक है अब completing the square method इसको क्यों कहते हैं क्योंकि इसमें कुछ square को complete किया जा रहा है ठीक है अब देखते हैं क्या complete करेंगे ठीक है one by one हम question से बात करते हैं आपको दो identity तो हमेसा पता ही होगी ठीक है एक हम बात करते थे जिसे हम करते आप बॉल्स maior तो आप बोलते थे प्लस b क्लस 2ab होता है ठीक है और एक कहो थैता था a minus b whole square तो इसमें आप बोलते थे a squareiones b square minus 2ab होता है तो इन identity को 2AB को चाहे बीच में लिखो चाहे बात में लिखो एक ही बात है तो हम इसको इस तरह से अगर लिख दें 2AB प्लस B स्क्वेर और माइनस 2AB प्लस B स्क्वेर तो कोई फर्क थोड़ना पड़ेगा देखे ये दोनो identity काम आती है इस method में आपको यही दोनो identity जो है वो काम आएगी क्योंकि यहाँ पर प्लस वाला भी और माइनस वाला तो किसमें प्लस वाला identity लगेगी किसमें माइनस वाली लगेगी ये depend करेगा sign, middle term का sign चाहिए इसका sign तो middle term अगर आपके पास negative है तो इसका मतलब माइनस वाली identity लगेगी और ये positive है तो positive वाली लगेगी अब लगेगी कैसे हम इसको एक question करते हैं question से आपको ज़्यादा drill होगी ठीक है तो let's start with the this question number first ठीक है आपको solve करना quantity questions आपके पास है एक second question भी मैंने यहाँ पर option में लिया है तो पहले हम इसको करते हैं फिर उसको करते हैं चीक है दोलों question को करेगी फिर देखते हैं तो सबसे पहला काम मैं आपको बता दूँ सबसे पहला काम आपको क्या करना है आपको ये check करना x square का coefficient क्या है 3 है तो जो भी x square का coefficient है उससे पूरी equation को divide करना है मतलब आपको क्या चाहिए x square अकेला चाहिए x square के left में आपके पास कोई भी number यहाँ पने यह x square का coefficient आपको 1 करना है तो कैसे 1 होगा जब इसको 3 से हम divide करेंगे तभी 1 होगा न तो इसलिए इसको अगर 3 से करेंगे तो सबको को ही 3 से करना पड़ेगा क्योंकि equation का rule है जब आप अपने मर्जी से किसी एक number को थोड़ना डिवाइड कर सकते हैं पूरी equation को divide करेंगे तभी आपका solution हो सकता है तो एक स्कुर का coefficient आपको क्या करना बनाना तो सबसे पहले यहां खाली करना मदद यह इस पेस आपको खाली करना यहां पर अगर अल्रेडी बना हुआ है अगर आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब इस step को करने की सब्सक्राइड नहीं हो इस में लिए से डिवाइड करने का मतलब हार टाम डिवाइड भाइड बाइड ठीक है एवरी टाम डिवाइड गए तो यहीज तो यह 0 भाइड थी प्या जाएगा जित जादा एप्रॉप्येट जीरो-गध कुण होना चाहिए तो सबके यह त्या अच्छीस कट गया में हुशन को एक स्केशन को जुड़ा हुगा है अब आपको चेक करना कि कौन से identity लगेगी minus वाली लगेगी क्योंकि middle term का x का coefficient क्या है minus में है तो minus वाली identity किस तरह से लगेगी देखें आपके पास होता है a square minus 2ab plus b square is equal to किसके ब्रावर होता है a minus b all square तो आपको ये चीज बनानी है पहले और उससे आपको ये complete करना है square complete करना है square ठीक है तो आपको complete नहीं होगा इसलिए कुछ complete करके ये square बनाना पड़ेगा तो square बनाने के लिए a-b all square बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा ये 3 terms पूरी complete करना पड़ेगी यानि a square minus 2ab plus b square तब ही तो हम लिख सकते है नहीं तो आपको क्या करना देखिए इसके according चलना इसके according यहाँ पर क्या a square तो a square की जगा आपने के पास हमेशा क्या होगा x square ही होगा देखे x square को क्या लिखती है हमने x का whole square मतलब यह a हो गया a हमारा क्या है यहाँ पर x है उसके बाद देखी क्या लिखा है minus 2ab तो minus का 2 minus का 2 लगा दिया फिर a a मैंने क्या कहा अभी x होगा तो a की जगा क्या लिख दिया x लिख दिया 2 into a into b अब b की बात रही अब b क्या होगा अब b क्या होगा यह हमारे लिए question mark है ठीक है अब बताता हूं मैं b कैसे आएगा ठीक है b राने के लिए बहुत simple तरीक है तो b क्या होता है half of half of middle term coefficient without signing दो number जो है only number number आपको check करना middle term का coefficient क्या था 5 by 3 था उपर just इसके उपर आप देखे 5 by 3 minus का sign count करने की जोड़ती नहीं क्योंगे आप identity minus की लगा रहे है तो इसी लिए ये minus छोड़ दो आप देखो 5 by 3 number number check करना है तो 5 by 3 जो भी होगा तो 5 by 3 का क्या करना आपको half करना है हमेशा b जो होगा कैसे आएगा इसका half आएगा इसका half यहाँ आएगा तो 5 by 3 का half क्या होगा 5 by 6 हो गया हो गया ना half into 5 by 3 मतलब half of this तो 3, 2, 6 हो गया और 5 का 5 तो 5 by 6 आगया तो यहाँ पर b जो आया आपने पास 5 by 6 आपको पता चलना चीक कैसे आया तो यह b की value क्या आगई 5 by 6 आगई यह सबसे important था कि कैसे आया अब मैंने क्या बोला हमेशा कैसे आएगा इसका half आएगा अगर यहाँ 4 होगा तो यहाँ 2 लिख देंगे यहाँ 6 होगा तो यहाँ 3 लिख देंगे अगर fraction में है तो fraction में इस तरह से half multiply कर दो आप तो 5 by 6 आगए अब अब देखिए 2ab, minus 2ab हो गया आपको मैं इस चीज़ बता दूँ कि हम अपनी मर्जी से अभी तक कुछ नहीं किये अपनी मर्जी से कुछ नहीं किया हमने कह किया देखिए x square को x square लिखा और 5 by 3 x को 5 by 3 x को इस तरह से लिख दिया ठेक है देखिए ना यह 5 by 3 x ही होगा 2 से 6 कट जाएगा तो 3 आ जाएगा यहां पे तो 5 by 3 into x 5 by 3 x ही रहेगा मतलब यह term जो है यही वाली है इसी कोई हमने ऐसे खोल के लिख दिया ठेक है इसके इसके हिसाब से हमने यह चीज़ बनानी है जिससे हम a minus b को whole square बना सकने complete कर सके है ठेक है तो अब 2 into a into b हो गया ठेक है अब यहां पे अपने को b square चाहिए तो यह term तो यह आगे यह term यह आगे बची कौन सी 2 by 3 तो 2 by 3 इसका square तो होता नहीं है देखो ना 5 by 6 का square क्या होगा 25 by 36 आता है और 25 by 36 2 by 3 नहीं होता नहीं होता ना तो इसी लिए यह 2 by 3 तो एक्स्ट्रा रह जाएगा लेकिन अपने को जरूरत क्या है b square क्योंकि b square जब तक नहीं आएगा तब तक यह square जो है complete नहीं होगा यह formula complete नहीं होगा देखे आपके पास a square minus 2 a b तो बन गया लेकिन क्या नहीं है b square नहीं है तो b square नहीं है तो क्या करना है आपको अपनी मर्जी से इसका square एड करना पड़ेगा और उतना ही subtract भी करना पड़ेगा ठीक है जितना एड किया उतना subtract कर दें तो equation में कोई फर्ट नहीं पड़ेगा ठीक है लेकिन add क्यों किया क्योंकि मुझे क्या बनाना है square complete करना है b square ठीक है तो b तो पता चल गया लेकिन b का square हमारे पास नहीं था इसलिए b का square add कर दिया और उतना ही value हमने subtract कर दी जिससे overall कोई फर्क ना पड़े ठीक है और कौन सी time बच गई plus 2y3 is equal to 0 सब्समेरी बात है 2y3 तो बचा हुआ था हमने पास वो तो as a tc रखेंगे और equal to 0 भी बचेंगे तो मैंने कह किया इसको add कर दिया और इसको subtract कर दिया अपनी बजा से देखे बाकी सारी terms तीन term तो पहले सी थी एक दो तीन तो ये वाली ये है ये वाली term ये है और 2y3 इदर है इन दोनों term को हमने extra लिखा एक बार इसी को add कर दिया एक बार इसी को subtract कर दिया और ऐसा क्यूं किया ऐसा इसलिए किया क्यूंकि मुझे यहाँ पे b2 की ज़रूरत थी तब ही तो complete होगा square क्यूंकि method का नाम ही method of completing the square है तो इसमें square को complete करना है ठीक है और कैसे करना है ऐसे करना है जैसे मैंने अभी बताया तो b अपने को पता चल गया लेकिन b2 था नहीं तो इसलिए हमने b2 add कर दिया और उतना ही value subtract कर दी ठीक है अब हमारा देखिए काम लगभग हो गया जिसको यह step अगर clear हो गया तो इसका मतलब काम खतम ठीक है अब देखिए यहां से लेकर यहां तक square complete हो गया देखिए a square minus 2ab plus b square ठीक है तो इसकी जगा पे हम कह लिख सकते है a minus b whole square लिख सकते है तो a क्या था? x था b क्या था? 5 by 6 इसका whole square लिख सकते है इस पूरे को क्या लिख सकता हूँ? x minus 5 by 6 whole square लिख सकता हूँ या नहीं? देखे न यह पूरा बन गया तो यह लिख सकते है तो a minus b whole square यह होता है तो यह जो पूरा बन गया इसमें a यह है, b यह है तो a minus b whole square लिख दिया यहां तक और जो जो term बची आपने पास यही दो तो बचेगी जो हमने subtract किया था और यह किया था तो इन दोनों terms को हमें right side में shift कर देना है तो right side में shift करेंगे इसको उदर ले जाएंगे तो यह negative की term है यह positive हो जाएगी और square भी खुल जाएगा तो square खुलेगा तो उदर जाएगा minus का 2 by 3 clear square वाली term तो इदर रखनी है बाकी जो दो term बचेगी आपके पास उसको right side में shift कर देना यह द्यार लखना बस आपको shortcut काम है बस आप तो क्या करना आप इसका LCM निकाल दीजिए 36 और 3 का तो 36 ही हो गया 36 से 36 को डिवाड गया 1 1 into 25 25 फिर इससे इसको डिवाड गया 12 12 तूजा 24 तो यह हो गया 1 by 36 ठीक है और क्या है यह x minus 5 by 6 का square आ रहा था यह यही आ रहा था पिटा ठीक है अब अब देखिए मैं इसका square यहां से हटाऊंगा x अब मुझे x minus 5 by 6 की value चाहिए ठीक है इसका square हटाऊंगा तो इस side के आएगा root आएगा under root ठीक है और under root plus minus के साथ आएगा under root 1 by 36 ठीक है क्यों आएगा plus minus के साथ क्योंकि under root जब हम निकालते हैं तो दो value आती है जैसे minus 5 का square भी क्या होता है 25 और plus 5 का भी square क्या होता है 25 तो 25 का root निकालने लगाएंगे तो 2 आएगे minus 5 और plus 5 क्योंकि minus 5 का भी square 25 है और 5 का भी square 25 है तो दो value निकल के आएगी न1 plus 5 और minus 5 क्योंकि under root वो होता है जिसका square करके हमें यह value मिली हो माइनव पाइज इसका square करके यह same value मिली है तो इसका under root तो hus करेंगे हम जिसका यह स्क्वेय है तो इन दोनों के स्क्वेयर्ट इसलिए इसके रोट क्या आएंगे ? थिंगे ? इसलिए हमेशा धृणरणा लखना यहाँ पर जब भी यहां पर plus minus है तो एक बार plus के साथ लेंगे एक बार minus के साथ लेंगे और x की दो values निकल जाएगी ठीक है और कैसे निकलेगी लेटेस्टू यहां हम करते हैं तो हम क्या करते हैं कि either either x-5y6 is equal to 1y6 और x-5y6 is equal to minus का 1y6 क्या किया मैंने एक बार 1y6 plus का लिया इधर और एक बार के लिया minus का चीक है यह left side तो as it is बस यह वाली quantity plus की एक बार एक बार minus की तो दो value आ जाएंगी तो देखिए यहां पर आप x निकालेंगे तो x को इधर रहने जो 5 by 6 को उस साइड ले जाएंगे तो plus का हो जाएंगे न 5 by 6 और 1 by 6 as it is है वहां पर तो 6 तो LCM as it is आ गया और same denominator हो तो numerator as it is plus हो जाएंगे 5 plus 1 6 तो 6 से 6 डिवाइड हो गया x is equal to 1 आ गयी एक तो ठीक है और इधर से अगर x निकालेंगे तो 5 by 6 वहां जाके plus का हो गया और 1 by 6 minus का है फिर से denominator same है तो यह as it is ही plus minus हो जाता है तो 5 minus 1 क्या हो गया 4 तो यह हो गया 2 by 3 तो x is equal to 2 by 3 तो लास्ट में हम लिखेंगे therefore x की दो value आ गई 1 और 2 by 3 ठीक है यह आपके पास solution हो गया तो इस तरह से हम completing square method जो है वो अपलाई करते हैं और दो value हमारी दो roots जो है वो निकल के आते है clear बटा इस question को भी करते हैं फिर देखते हैं क्या बात है ठीक है फिर से आपको थोड़ा सा odd drill हो जाएगा method ठीक है तो start करते हैं second वाला question ठीक है आप video को pause भी कर सकते है no down करना आपको no down कर लीजिए फिर repeat करके आप फिर से रिवाइन करके check कर सकते हैं कि कोई आपको step अगर समझ में नहीं आएगा तो फिर से एक बार देखिए तो हमारे पास देखिए second question है यह इदर मैं लिख देता हूं इसको 2x square minus 2 root 2x plus 1 is equal to 0 ठीक है यह हमारा second question है इसको हटा दो ठीक है तो सबसे पहला काम हमारा क्या था है इदर देखिए implies हम लगाते हैं क्योंभी जब भी हम equation को solve करते हैं तो equal to का sign नहीं लगा ना क्योंगे equal to already उसके अंदर है तो implies new step जब भी करना है तो implies sign ठीक है दिस इंप्लाइज दिस इंप्लाइज दिस मतलब इससे यह हो रहा है अब देखिए सबसे पहले मैंने क्या कहा था first step x square के आगे क्या है 2 है तो 2 से पहले इसको डिवाइड किया तो यह सिर्फ x square बचेगा इधर 2 डिवाइड करें तो यह 2 हर्तम हो जाएगा तो अंटर रूट 2 x रह जाएगा इधर 2 डिवाइड करें तो 1 x 2 आ जाएगा ठीक है 0 x 2 तो 0 है अब इसके बाद मैंने कहा था यहां पे sign check करो कौन से identity लगेगी फिर से देखिए minus वाली ही लगेगी क्यों क्योंकि बीच में यहां पे sign कौन सा है minus का है अब देखिए minus की फिल से हम क्या बनाएंगे a square minus 2ab plus b square इस equal to क्या हता है a minus b का all square तो यह वाला चीज अपको बनाना है तो मैंने हमेशा बोला x तो हमेशा क्या होगा a to हमेशा क्या होगा x ही ह होगा तो a square फिर बोला मैंने minus 2ab लिखने का तो 2 minus का 2 लिख दिया a क्या होगा x ही होगा हमेशा और b yes b कैसे बताया था b मैंने बताया था इस वाले को नंबर का half लिखना यहां पे तो देखिए root 2 का half क्या होगा यही तो होगा वे रूट 2 का half क्या होगा 1 by 2 into root 2 half of under root 2 तो यही तो आएगा root 2 divided by 2 तो इसको लिख सकते हैं root 2 divided by 2 ठीक है यह लिख दिया अब plus ठीक है b square तो देखिए अब इसका क्या square यह है या नहीं है चेक करते हैं under root 2 divided by 2 का square b इसका b square भी तो add करना ना लेकिन कई बार क्या होता है कि उसका square अल्रेड़ी यही होता है यह जो number रह गया आपने पास यहां पे यह तीसा number जो है कई बार यही इसका number का क्या हो जाता है square हो जाता है तो वही हम चेक कर रहें क्या है स्कोर होता है यह नहीं तो देखिए root two का square क्या हो गया वाले का euchar to नीचे वाले सक्क्रेड क्या हो गया फॉर् यह कितना हो गया ववेडा बिलकुल सजी बात है 1 by 2 ही है देखे विटा इसमें हमें ना तो add करने की ज़रूरत है और ना subtract करने की क्यों क्यों हमारा काम यहीं से बन गया यहीं से कैसे बन गया क्यों मैंने यह question आपको करवा रहा हूं क्योंकि मुझे पता था कि इसमें आपको सेम रूट आएंगे यहीं सेम एक्स की दो वैल्यू आएंगी ठीक है और क्यों आएंगी क्योंकि यहां पे एड करने की जरूरत नहीं है अपने को लोगा तो रूट 2 x-1 अच्छों गया यह वाला ही इसका स्कॉयर बन गया देखिए यह आया अपने पास इसका हाफ तो वी का स्कॉयर करके देखिए क्या यह आ रहा या नहीं आ रहा है अगर यहीं सक्कॉर हो जाता है तो इसी नंबर को इसके स्कॉयर की शेप में लिख दो आप तो इसमें कोई या सब्ट्रेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है तो चेक कर लिजिए अगर ऐसा है तो एड और सब्ट्रेक्ट करने की ज़रूरत नहीं अब आप क्या करेंगे यहां से लेकर यहां तक स्क्वेर कंप्लीट हो गया पूरा तो इसको क्या लिखते हैं कि इसके दो फेक्टर क्या लिख देंगे एकस माइनस अंटर रूट नहीं करना पड़ता है तो सीधा ही क्या बन जाता है whole square is equal to 0, ठीक है, तो अब सीधा देखिए, क्या करेंगे हम, इसके दो factor क्या लिख देंगे, x minus under root 2 divided by 2, x minus under root 2 divided by 2 is equal to 0, क्योंकि इसका square था, तो इसको दो बार लिख दिया हमने, तो उसके बाद देखिए, factorization method में जो करते थे, वह हम कर रहे हैं, ठीक है, दो factor का product जीदो, या तो ये 0, या ये 0, तो आइदर, x minus under root 2 divided by 2 is equal to 0, और x minus under root divided by 2 is equal to 0, तो दोनों factor सेम यह है, इसलिए x की दोनों value सेम याएंगे, तो x equal to क्या जाएगा, root 2 divided by 2, और यहां से भी क्या जाएगा, x is equal to root 2 divided by 2, ठीक है, और यहां पर पर पास देखिए, root 2 divided by 2, दोनों सेम रूट आए, ठीक है, अगर आप चाहते हैं, ठीक है, इसको rationalize कर ले हम, तो अपने पास one by root 2 भी answer आजा जाएगा, देखिए, कैसे आएगा, इसको अगर आप root 2 से multiply करतो, और इचे भी root 2 से, तो आपने पास root 2 into root 2 क्या हो जाएगा, 2, और नीचे क्या हो जाएगा, 2 root 2, ठीक है, फिर 2 से 2 cancel हो जाएगा, तो उपर आजाएगा 1, तो 1 by under root 2 आजाएगा, ठीक है, तो x की दोनों value, 1 by under root 2, 1 by under root 2 आजाएगा, ये भी same आएगा, ये भी ऐसे ही हो जाएगा, 1 by under root 2, तो आप चाहे ऐसे लिख दो, under root 2 divided by 2, under root 2 divided by 2, ये भी answer वही है, और ये भी answer वही है, same है, no problem, ठीक है, दोनों ही answer same है, क्योंकि ये ही चीज तो घूम के क्या बन रही है, 1 by under root 2 बन रही है, ठीक है, तो no problem at all, यहाँ से भी आपके काम जो है, वो खतम हो चुका था, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, दोनों value same ही आनी थी, जब दोनों repeated roots होते हैं, same होते हैं, तभी ऐसा case होता है, जहाँ पर हमें ठीक है, यह 4.3 exercise के चार question है, starting के, इन में से मैं एक कोई भी उठा लेता हूँ, और वो करने की question करते हैं, ठीक है, तो देखते हैं, 2x square minus 7x plus 3 is equal to 0, ठीक है, इसको question को देते हैं, 3 third को, तो सबसे पहला काम, two set pulling equation को divide करना, तो x square minus 7 by 2x plus 3y2 is equal to 0 by 2, तो 0 ही हो जाएगा, ठीक है, पहला काम हो गया, फिर उसके बाद देखें, फिर minus का, तो minus का identity ये वाली है, तो फिर से हम क्या लिखेंगे, x को तो x square ही लिख देते हैं, फिर minus 2 into as it is x आ गया, और b की value क्या होती है, 7 by 2 का half, तो बिल्ली पेटा, half of 7 by 2, 7 by 2 का half क्या होगा, 7 by 4 हो जाएगा, ठीक है न, 22 जा 4 हो गया, यहां आ जाएगा, 7 by 4, अब देखेंगे, 7 by 4 का square ये है या नहीं है, बिल्कुल नहीं है, देखें, 3 by 2 इसका square नहीं होता, 49 by 16 आएगा इसका square, ठीक है, तो ये 49 by 16 नहीं होता है, तो इसलिए यहां पे अपने को क्या करना पड़ेगा, खुद से add करना पड़ेगा, तो करिए, 7 by 4 का square add भी कर दिया, 7 by 4 का square subtract भी कर दिया, और 3 by 2 प्लस का लिख दिया, as it is, equal to 0, ठीक है, अब देखें, यहां से लेकर, यहां तक तो whole square बन गया, किसका, a minus b का whole square, तो a तो x है, minus 7 by 4, b की जगा है, तो x minus 7 by 4 का square होगा है यह, अब यह दोनों term extra है, तो दूसरे side shift कर दो इसको, तो यह हो जाएगी, देखें, यह उदर जाएगा, तो यह plus का हो जाएगा, minus की term है, तो 49 divided by 16 हो जाएगा, square को दिया, दोनों के उपर नीचे, और यह minus का 3 by 2 हो जाएगा, ठीक है, LCM ले लेंगे, 16 और 2 का LCM, 16, 16 divided by 16, 1, 1 into 49, 49, इससे इसको divided किया, 16 से 2 को, तो 8 आया, 8 3 जा, 24, ठीक है, तो यह आगे, 25 divided by 16, ठीक है, x minus 7 by 4 whole square, clear बटा, अब इसके बाद देखें, मैं जब इसका square ओपन करूंगा, तो यह इदर आके, plus minus के साथ, under root 25y के आजाएगा 16 आजाएगा, और 7, x minus 7 by 4 is equal to plus minus 5 by 4, 25 का तो 5 होता है, और इसका 4 होगा, under root, ठीक है, फिर से आपने पास अब देखें, एक बार plus के बार, 7 एक बार minus के साथ, ठीक है, इसके बाद आप इदर देखेंगे, either x minus 7 by 4 is equal to 5 by 4, और x minus 7 by 4 is equal to minus 5 by 4, एक बार plus का, एक बार minus का, यह, तो यहां से 2 value आजाएगी, x is equal to 7 by 4 उदर चला गया, तो plus का हो गया, और plus का 5 by 4 as it is है, तो 4, 4 LCM as it is आगया, और 7 plus 5, 12, तो यह आगया, अपने पास 3, तो x की value एक तो आगई 3, और यहां से रिखेंगे, क्या आज़ता है, 7 by 4 minus 5 by 4, तो 4, 4 LCM सेम है, तो यहां 7 minus 5 कितना हो तो यह हो गया, 1 by 2, तो x की value यहां से आई, 1 by 2, ठीक है, तो therefore x is equal to 3, x is equal to 1 by 2, clear बटा, तो यह हमारा क्या है, completing the square method है, बटा, completing the square method, ठीक है, तो इस तरह से आप और भी try कर सकते हैं, ठीक है, बहुत साथी questions होते हैं, हल quadratic equation जो है, वो completing the square method से, मददा आप solve कर सकते हो, ठीक है तो I think इतना काफी है, आज के लिए, ठीक है, इस method को आप drill करिए, ठीक है, और देखे, कल हम इसी को ही आगे थोड़ा से एक दो question करके, इसके quadratic formula बनाने की कोशिश करेंगे, कि quadratic formula जो है, वो completing the square method से कैसे बना है, ठीक है, तो आप इसके कम से कम आज 10 questions, 10 questions हर method के आपको करने हो आपका fast work हो जाएगा, ठीक है, तो देखते हैं, आपको अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, आप उसको like करिए, ठीक है, और अगर आपको कोई कमी लगी है, ठीक है, कोई चीज आपको जिसमें समझ में नहीं आई, कोई step नहीं समझ म आएगा, तो comment box में आप लिख दीजिए, ठीक है, जिससे मैं और उस question को दुपरा से करवा सकता हूँ, ठीक है, तो देखते हैं, फिर मिलते हैं, अगले वीडियो में, ठीक है, नहीं चीज के साथ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अगर आपको अच्छे से समझ में उसकी, मैं शॉट आउट कर सकूँ उसको, ठीक है, तो थेंक यू फा वाचिंग दिस वीडियो, और वेल मीट इन दा नेक्स वीडियो विद दा न्यू टॉपिक, ओके, बाई